हेलो दोस्तों, welcome back to our channel जिसका नाम है Talented Faruquizzz। तो आज की जो रेसिपी आप स्क्रीन में देख रहे हैं, जो हमने आज चीज़ बनाई है, वो है chicken seekh kebab. Chicken seekh kebab बहुत ही इजीली बन जाते हैं, बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ बनते हैं और खाने में बहुत टेस्टी होते हैं। आप ज़रूर ट्राई करें, लेकिन आप वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर पहली बार आए हैं। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर दें, अपने रिलेटिव्स, अपने फैमिली मेम्बर्स के दोस्तों के साथ शेयर करना इसे बिल्कुल ना भूलें। तो chicken seekh kabab बनाने की रेसिपी जो है बहुत ही ईजी है, आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब भी ज़रूरत पड़े आप इसको निकाल कर फ्रिज से इसे फ्राई करके खा सकते हैं। लगभग दस एक दिन तक आप इसे स्टोर कर सकते हैं। ना भूलें कि आप प्याज के लच्छे बनाएं लेमन के साथ और ग्रीन चटनी के साथ इसे सर्व करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की chicken seekh kabab recipe. तो रेसिपी स्टार्ट करने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए चिकन कीमा। हम ले रहे हैं 250 ग्राम्स ऑफ चिकन कीमा। चिकन कीमा हमने घर पर ही बनाया है, मिक्सी में इजीली बहुत बन जाता है ये। बहुत अच्छे से फाइन कीमा आपको प्रिपेयर करना है। यहाँ पर हम बहुत रेगुलर मसाले डाल रहे हैं, जैसे कि आधा चम्मच हमने यहाँ पर रेड चिली पाउडर डाला है। यहाँ पर हम गरम मसाला डालेंगे आधा चम्मच। इसका टेस्ट एनहांस करने के लिए आप जो चाहे मसाले इसमें यूज़ कर सकते हैं। आधा चम्मच हम नमक डालें, डाल रहे हैं यहाँ पर। नमक आप टेस्ट करके बाद में और ऐड भी कर सकते हैं। यहाँ पर हमने ज़ीरा पाउडर डाला है। अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं अमचूर पाउडर। आप लेमन भी डाल सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको खटास पसंद नहीं है। हमने यहाँ पर आधा चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें आ, काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं, चाट मसाला डालते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा रिफाइंड oil डाला है क्योंकि चिकन में फ़ैट नहीं होता है इतना, तो इसलिए हम इसको थोड़ा सा अच्छी इसकी बाइंडिंग करने के लिए इसको इस यहाँ पर डाल रहे हैं रिफाइंड oil. ये मेरे पास है सीख, जो कि कबाब बनाने वाली सीखें होती हैं, वो हमारे पास हैं, वो हम यूज़ कर रहे हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप पेंसिल का यूज़ करके भी इन्हें शेप दे सकते हैं। हाथ में चाहें तो आप थोड़ा सा oil लगा लें, रिफाइंड oil या घी लगा लें और थोड़े थोड़े पोर्शन को लें और जो सीख है उसके ऊपर इसे इस तरीके से सेट करें, शेप दें हल्के हाथों से। फिंगर्स की बहुत ही लाइट फिंगर आपको रखनी है और जितना आप इसे सीख के ऊपर शेप देंगे तो ये बहुत अच्छे से देखिए थंब और हम फिंगर का यूज़ करके इसे शेप दे रहे हैं, बहुत अच्छे से सेट हो गई है। इसी तरीके से आप जितने भी आपके पास सीखें हैं कबाब की, उनमें आप इन्हें लगा लीजिए।
अब हमने यहाँ पर गैस की फ्लेम पर इन कबाबों को थोड़ी देर के लिए पकाना है, क्योंकि इससे क्या होगा कि जो सीख के ऊपर इनका शेप हमने अपने हाथों से दिया है वो सेट हो जाएगा। अगर आप इन्हें ऐसे ही निकालना चाहेंगे तो ये नहीं निकलेंगे और शेप भी जो है वो बिगड़ जाएगी। इन्हें प्रॉपर सीख के शेप में रखने के लिए आपको इसे कुछ सेकंड्स के लिए फ्लेम के ऊपर ऐसे रखना है। ये देखिए। और फिर एक जब ये गरम-गरम ही रहे, इसी टाइम इसे आपको एक कपड़ा लेकर इसे हल्के से सीख से उतार लेना है। बिल्कुल परफेक्ट शेप की ये कबाब निकलेंगे। तो सभी कबाबों को हमने फ्लेम के ऊपर सेक सेक कर निकाल लिया है। अब हमने यहाँ पर तवे पर oil गरम किया। आप कोई भी oil यूज़ कर सकते हैं, चाहे मस्टर्ड oil चाहे रिफाइंड oil. हमने यहाँ पर मस्टर्ड oil यूज़ किया है। इसे गर्म करने के बाद हम इन सभी कबाबों को, सिके हुए कबाबों को थोड़ा-थोड़ा फ्राई कर लेंगे, हल्का हल्का, जब तक इसका लाइट गोल्डन कलर नहीं आ जाता है तब तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। एक तरफ से फ्राई हो जाएं तो आप इसे पलट लें। वीडियो अच्छी लग रही हो, रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दें। जो चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। रेसिपी अपने घरों में ज़रूर ट्राई करें। देखिए, अगर आपको स्टोर करना है तो जब हमने ये कबाब ये कबाब हमने जब गैस की फ्लेम पर थोड़े-थोड़े सेके थे, उसी वक्त आपको ये क्या करना है, थोड़ा जब रूम टेम्परेचर पे आ जाएं, ठंडे हो जाएं, तो आप एक ज़िप लॉक बैग में इन्हें स्टोर कर सकते हैं, फ्रिज में रख सकते हैं। पाँच छः दिन तक आप इन्हें, दस दिन तक भी स्टोर कर सकते हैं। और इस दौरान आप इसे निकाल कर फ्रिज से फ्राई करें, चटनी के साथ सर्व करें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, खाते रहिए, बाय बाय।